पिछले एक साल से कुश्ती में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है। पिछले साल शुरू हुआ Sakshi Malik, Bajrang Punia और Vinesh Phogat का धरना प्रदर्शन अब साल भर बाद उनके ही खिलाफ हो रहा है। जंतर मंतर पर अपनी मांगों को लेकर युवा पहलवानों ने अपने ही वरिष्ठ पहलवानों के खिलाफ धरना प्रदर्शन किया। युवा पहलवान अपने करियर के महत्वपूर्ण एक वर्ष के नुकसान के विरोध में जंतर मंतर पर एकत्र हुए और धरना प्रदर्शन किया, साथ ही नारेबाजी की। इस स्थिति के लिए उन्होंने शीर्ष पहलवान Bajrang Punia, Sakshi Malik और Vinesh Phogat को दोषी ठहराया है। युवा पहलवानों ने हाथों में तख्तियां लेकर Sakshi Malik, Bajrang Punia और Vinesh Phogat का नाम लेते हुए उनके ही खिलाफ नारेबाजी की। युवा पहलवानों ने अपना रोष व्यक्त करते हुए उनके पोस्टर भी फाड़े। प्रदर्शन में आई निधि त्रिपाठी ने बताया कि हमारी मांग है कि खेल फिर से शुरू कराए जाएं, क्योंकि पिछले एक साल से एक भी खेल नहीं हुआ है।
मेरा मांग है, हम ये जब दोनों लोग अपना इस्तीफा दे दिए हैं तो हमारा गेम शुरू करवाएं। एक साल से गेम कोई भी गेम नहीं हुआ है, सारा कैंसिल होते हुए जा रहा है।
उन्होंने आगे बताया कि जब इन दोनों ने इस्तीफा दे ही दिया है तो हमारे देश और बच्चों के भविष्य को क्यों नुकसान पहुंचा रहे हैं।
जब दोनों लोग इस्तीफा दे ही दे रहे हैं तो हमारा कुश्ती, हमारे देश के बच्चों को, खिलाड़ियों का भविष्य क्यों नुकसान कर रहा है? इन लोग को गेम शुरू करवाइए और फिर से इनका गेम करवाइए। एक साल से प्रैक्टिस कर रहा है, सुबह से 5 बजे उठ के 10 बजे तक वहाँ मरते रहते हैं अखाड़े में, फिर उसके बाद शाम को फिर 3 बजे से उठ के 6 बजे आते हैं। ये लोग खाना पीना मतलब अच्छे से रेस्ट भी नहीं कर पाते हैं। अपने भविष्य के लिए अपने सब कुछ नींद भी आराम करके प्रैक्टिस करते रहते हैं अपना भविष्य बनाने के लिए। और ये लोग हैं आसानी से यहाँ धरना वहाँ धरना, ये करके वो करके सारा बर्बाद करके रखे हैं। हमारे बच्चों का भविष्य एकदम खतरे में पड़ा हुआ है।
वहीं मीडिया से बात करते हुए पहलवान Sakshi Malik ने कहा है कि मैंने भले ही संन्यास ले लिया है, लेकिन जो आने वाले युवा पहलवान हैं उनकी प्रतियोगिता जल्द से जल्द शुरू की जाए। मैं नहीं चाहती कि हमारी वजह से उनके भविष्य को कुछ नुकसान हो।
मैंने संन्यास ले लिया है और मैं ये चाहती हूँ कि जो मेरे बाद आने वाली जूनियर लड़कियां हैं, बच्चियां हैं, 62 किलो में जो हैं, वो मेरा सपना पूरा करें। मैंने ब्रॉन्ज जीता है, मैं चाहती हूँ कि पेरिस ओलंपिक में 62 किलो में जो भी नई लड़कियां हैं वो गोल्ड या सिल्वर जीते देश के लिए। और हेड ऑफ कमेटी ने सीनियर नेशनल अनाउंस किया है और मैं चाहती हूँ कि अंडर 15, 17, अंडर 20 का भी नेशनल वो जल्द से जल्द अनाउंस करें, क्योंकि मैं नहीं चाहती कि हमारी वजह से किसी भी बच्चे बच्चियों का जो है रेसलिंग में नुकसान हो।
उन्होंने युवा पहलवानों द्वारा किए जा रहे प्रदर्शन पर बोलते हुए कहा कि यह बृजभूषण का प्रोपेगेंडा है और यह सब उनके आदमी हैं, यह वही करवा रहे हैं।
मैंने 18-20 साल कुश्ती को दिए और मैंने अपनी कुश्ती त्यागी, तो मैं ही जानती हूँ कि मैं कितने मानसिक परेशान हूँ। और वैसे ही मैं बता रही थी कि सोशल मीडिया पे बहुत गलत लोग कुछ बृजभूषण के IT cell खिलाफ बोलते हैं और आज ये प्रोटेस्ट, ये भी मुझे आपके माध्यम से ही पता चला कि आज जंतर मंतर पे कोई प्रोटेस्ट कर रहा है। तो ये बृजभूषण का प्रोपेगेंडा है, वो कभी ना कभी कुछ ना कुछ, आप प्रोटेस्ट के दौरान भी देखते होगे कि कैसे कैसे वो एलिगेशंस लगा रहा था। तो ये सब उसी के आदमी है और वही करवा रहे हैं।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं।